Good morning everyone, this is Anju Maurya और आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। और हम लोग चैप्टर डाइजेशन वाला चैप्टर कर रहे हैं, DIGESTIVE SYSTEM पढ़ रहे हैं। और DIGESTIVE SYSTEM में हम तीसरा तीन लेक्चर हो चुके हैं, ये चौथा लेक्चर है जिसमें आज हम लोग liver के बारे में, pancrease के बारे में, स्मॉल इंटेस्टाइन, लार्ज इंटेस्टाइन, इन सब चीज़ों के बारे में पढ़ेंगे और एकदम विद कॉन्सेप्ट पढ़ेंगे। ठीक है, पिछले लेक्चर्स में हमने सारे के सारे डाइजेशन के स्टेप्स क्या-क्या होते हैं, उसके बाद teeth, tongue, salivary gland, okay, palate, उसके बाद हमने क्या पढ़ा था, हमने ईसोफेगस, स्टमक, इन सब चीज़ों के बारे में पढ़ा था। हमने पूरा का पूरा हिस्टोलॉजी देखा था, कौन-कौन सी लेयर होती है, कौन-कौन से प्लेक्सस होते हैं, ये सारी बात हम पिछले लेक्चर में पढ़ चुके हैं। इस लेक्चर में इस लेक्चर में हम लोग करने वाले हैं that is the stomach. हम लोग पढ़ चुके हैं स्टमक में कौन-कौन सी ग्लैंड है, क्या-क्या है, ये सारी चीज़ भी हम पढ़ चुके हैं। इस लेक्चर में हम लोग पढ़ने वाले हैं liver के बारे में, pancrease के बारे में, उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे that is the small intestine और लार्ज इंटेस्टाइन के बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे हम लोग स्टार्ट करते हैं, that is the stomach हो चुका है। याद करिए हमने स्टमक के सारे के सारे चैम्बर आपको बताए थे, उसके बाद उसमें कौन-कौन सा वॉल्व होता है या स्फिंक्टर होता है, उसमें कौन सी ग्लैंड पाई जाती है, तो हमने कहा था गैस्ट्रिक ग्लैंड, गैस्ट्रिक ग्लैंड में कौन-कौन सी सेल्स पाई जाती हैं, गैस्ट्रिक ग्लैंड का नेचर क्या है, ये बात हम ऑलरेडी बता चुके हैं। और इसके बाद हमने आपको पढ़ाया था कि जो जितने भी सेल्स हैं गैस्ट्रिक ग्लैंड के उसके काम क्या हैं। तो हमने ये सब चीज़ पिछले लेक्चर में कवर कर चुके हैं। इस लेक्चर में हम स्टार्ट करने वाले हैं liver से। तो देखिए liver, अब नेक्स्ट हेडिंग डाल दीजिए liver. तो सबसे पहली चीज़ आप जानने की कोशिश करिएगा, liver is also known as, also known as hepar. इसको हम लोग हिपैर भी कहते हैं, इसलिए एक टर्म आता है हिपैटिक टर्म आता है, तो आप कहते हो हिपैटिक टर्म किससे रिलेटेड है, liver से रिलेटेड है। तो liver is also known as hepar, इसको हम हिपैर कहते हैं। This is the largest, इसको हम क्या कहते हैं, लार्जेस्ट ऑर्गन ऑफ बॉडी, ठीक है, ए sorry largest gland of body. ये हमारी बॉडी की सबसे लार्जेस्ट ग्लैंड है। अगर आपसे कभी पूछा जाए लार्जेस्ट एंडोक्राइन ग्लैंड, तो आप कहोगे एंडोक्राइन ग्लैंड, सबसे बड़ी एंडोक्राइन ग्लैंड क्या है, थायराइड ग्लैंड है। लेकिन अगर ग्लैंड पूछा जाए तो क्या है, liver है। ओके, इसका वेट अगर पूछा जाता है तो इसका वेट होता है अप्रॉक्सीमेटली वन सिक्स किलोग्राम के आसपास होता है, एक दशमलव छह के जी के आसपास होता है। अगर इसकी लोकेशन पूछी जाए तो आपको पता है हमारा liver कहाँ है, लेफ्ट साइड में है कि राइट साइड में है, बिल्कुल राइट साइड में है, जस्ट बिलो डायफ्राम। तो डायफ्राम के बिल्कुल नीचे है, right side of the body.
तो आप ऐसे लिख सकते हैं, जैसे देखिए ये हमारा ऐसे राइट साइड में ऐसे हमारा liver होता है और यहाँ से इस तरीके से ईसोफेगस है और ये हमारा स्टमक होता है। हम लोग पढ़ भी चुके हैं स्टमक के बारे में। तो स्टमक के जस्ट ऊपर डायफ्राम, मान लीजिए मैंने डायफ्राम बना दिया, डायफ्राम के जस्ट नीचे, तो आप लिखिए इसका लोकेशन कहाँ है, जस्ट एबव, या ऐसे लिख लीजिए just above stomach and below diaphragm towards right side, right side, right side of body. Body के राइट साइड में डायफ्राम के नीचे और स्टमक के जस्ट ऊपर, तो स्टमक के जस्ट ऊपर इस तरीके से प्रेजेंट है हमारा liver. एम आई क्लियर? यहाँ तक बात सबको समझ में आ गई है। अब अगर हम liver की बात करें तो देखिए अगली चीज क्या है, liver में देखिए दो लोब होते हैं। एक बार मैं इसका डायग्राम ऐसे बना दूं, देखिए एक मिनट, और यहाँ से मैं एक ऐसे लोब बना रही हूं, आप ध्यान दीजिएगा, एकदम अच्छे से समझने की कोशिश करिए। ये एक लोब हो गया इधर लेफ्ट लोब और ये एक राइट लोब। तो यहाँ पे दो लोब होता है, जो लेफ्ट लोब है ये राइट लोब है, तो इसको देखिएगा, this is the right lobe बड़ा होता है और जो लेफ्ट लोब है छोटा होता है। लेफ्ट लोब क्या होता है, छोटा होता है। तो left lobe approximately one sixth part होता है liver का और राइट लोब फाइव सिक्स्थ पार्ट होता है liver का। ठीक है, पाँच बटा छः पार्ट राइट लोब होता है, लेफ्ट लोब वन सिक्स्थ पार्ट होता है। ओके, इन दोनों के बीच में एक्चुअली क्या है, हमारी जो एब्डोमेन की जो वॉल होती है, हमारे जो एब्डोमिनल कैविटी की जो वॉल है उसको हम लोग क्या कहते हैं, पेरिटोनियम। ये बात मैंने एक बार आपको बताई भी थी कि पूरी की पूरी जो हमारी एब्डोमिनल कैविटी की जो वॉल है उसको हम क्या कहते हैं, पेरिटोनियम। तो यहाँ पे भी क्या होता है, एक्चुअली ये पेरिटोनियम में ऐसे फिट होता है liver, तो पेरिटोनियम की जो वॉल है, ये वाला जो पोर्शन है, ये वाला पोर्शन, इस पोर्शन को हम लोग कहते हैं फैल्सीपैर, फैल्सीपैरम लिगामेंट। क्या कहते हैं, फैल्सीपैरम लिगामेंट। और ये एक्चुअली क्या होता है, पेरिटोनियम की वॉल होती है। क्या होती है, पेरिटोनियम की वॉल होती है। फैल्सीपैरम कह लो या फैल्सीफॉर्म कहते हैं, फैल्सीफॉर्म, falciform ligament. तो जो पेरिटोनियम होता है हमारा, जैसे सपोज करिए कि ये एक, एक लेयर बना लीजिए, उसमें जब liver ऐसे फिट होता है तो उसी पेरिटोनियम की वॉल ऐसे जाके उसमें फिट हो जाती है, इसको हम लोग कहते हैं फैल्सीफॉर्म लिगामेंट। ठीक, यहीं पे आपके राइट साइड में पीछे की तरफ ऐसे होता है गॉल ब्लैडर। हम आगे दिखा दे रहे हैं लेकिन आपको पता होना चाहिए पीछे की तरफ है गॉल ब्लैडर। यहाँ तक बात समझ में आ गई है। और गॉल ब्लैडर का काम क्या है ये पूछा भी जा चुका है, स्टोरेज ऑफ बाइल। इतनी बात सबको समझ में आ चुकी है। तो देखते हैं हम लोग liver के बारे में आगे। अब ये जो एच हर लोब है, इस लोब के अंदर कुछ हेक्सागोनल स्ट्रक्चर पाए जाते हैं, हेक्सागोनल स्ट्रक्चर्स जिसको हम लोग कहते हैं हिपैटिक लोब्यूल्स कहते हैं। क्या कहते हैं? Hepatic lobules. चलिए इसको हम आगे देखते हैं। नेक्स्ट, अगर हम बात करें liver की, तो liver के पास कंसिस्ट ऑफ टू लोब्स, ठीक है, टू लोब्स होते हैं। आप कहोगे कि एक क्या है, राइट लोब है, राइट हिपैटिक लोब है ना, राइट हिपैटिक लोब है, और दूसरा क्या है, लेफ्ट हिपैटिक लोब है, लेफ्ट हिपैटिक लोब। जो राइट हिपैटिक लोब है ये बड़ा है, लेफ्ट हिपैटिक लोब छोटा है, ये हम ऑलरेडी आपको बता चुके हैं। ईच लोब, यह मैं यहाँ पे लिख दूँ, each lobe consist of, consist of hepatic lobules, hepatic lobules. और ये हिपैटिक लोब्यूल्स क्या है, मैं इसको आगे देखिए लेके चल रही हूँ। हिपैटिक लोब्यूल्स क्या है इसको ध्यान से देखते हैं। तो हिपैटिक लोब्यूल्स क्या है इसके बारे में देखिए। First thing, this is the structural and functional unit of liver. Structural and functional unit of liver. Liver की स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट है क्या? हिपैटिक लोब्यूल्स। जैसे किडनी की स्ट्रक्चरल फंक्शनल यूनिट नेफ्रॉन है, ब्रेन, ब्रेन की या नर्वस सिस्टम की न्यूरॉन है, और हमने लंग्स बताया है, एल्वियोलाई है। इसी तरीके से liver का स्ट्रक्चरल फंक्शनल यूनिट क्या है? हिपैटिक लोब्यूल्स है। दूसरी चीज इसके बारे में याद जानिएगा, दिस इज हेक्सागोनल स्ट्रक्चर। कैसा होता है? हेक्सागोनल, और कहीं कहीं पेंटागोनल भी दिया हुआ है, pentagonal structure. Okay, pentagonal structure. और तीसरी चीज इसके बारे में जानिएगा, this is surrounded by, surrounded by Glisson's capsule, Glisson's capsule, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको अंडरलाइन करिए, फटाफट इसको अंडरलाइन करिए। जो इसका हेपेटिक लोब्यूल होता है, इसकी एक कवरिंग होती है, इस कवरिंग को हम लोग ग्लीसन्स कैप्सूल कहते हैं। ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा सकता है। This question में ask in examination. Glisson's capsule किसकी कवरिंग है? तो हिपैटिक लोब्यूल्स की कवरिंग है। और चौथी चीज इसके बारे में अगर हम बात करें तो नंबर फोर आप यहाँ पे लिखेंगे, नंबर फोर लिखेंगे, hepatic lobule consist of, consist of hepatocytes. इसके अंदर कुछ सेल्स होते हैं जिसको हम हिपैटोसाइट्स कहते हैं या liver सेल्स कहते हैं। और हिपैटोसाइट्स का काम क्या होता है? Hepatocytes produce, produces bile juice. तो बाइल जूस कौन प्रोड्यूस करता है भैया? हिपैटोसाइट्स प्रोड्यूस करते हैं। तो hepatocyte produces bile juice. Am I clear? तो एक बार देखिए, हमने बताया कि liver में दो लोब है, right hepatic lobe, left hepatic lobe. Each lobe consist of hepatic lobules. Okay, hepatic lobule is the structural and functional unit of liver, hexagonal or pentagonal structure surrounded by Glisson's capsule and consist of hepatocytes. Hepatocyte produces bile juice. Am I clear? यहां तक सबको समझ में आ गया है? आगे चलें। अब हम एक हेपेटिक लोब्यूल्स का स्ट्रक्चर देख लेते हैं। चलिए देखिए, एक हेपेटिक लोब्यूल मैं बनाऊंगी, इसको बस ध्यान से समझिएगा। हेक्सागोनल स्ट्रक्चर बना लूं मैं, एक हेक्सागोनल स्ट्रक्चर बना दिया मैंने। ओके, एक हेपेटिक लोब्यूल है। पहली चीज तो हमने आपको यहाँ पे बताया हुआ है कि इसकी कवरिंग को क्या कहते हैं? ग्लीसन्स कैप्सूल कहते हैं। क्या कहते हैं? ग्लीसन्स कैप्सूल कहते हैं। हो गया क्लियर यहां तक? ओके, अब देखिए ये जो हिपैटिक लोब्यूल है इसके बीच में एक आपको एक इस तरीके की ओपनिंग दिखेगी। इसके चारों तरफ आपको ऐसे कॉर्ड लाइक स्ट्रक्चर दिखेंगे। हर, हर आपको कॉर्नर पे, हर कॉर्नर पे आपको कॉर्ड लाइक स्ट्रक्चर दिखेगा। अभी मैं बताऊंगी ये कॉर्ड लाइक स्ट्रक्चर क्या है। ओके, हर कॉर्नर पे आपको कॉर्ड लाइक स्ट्रक्चर, यहां से बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं कराने वाली हूं, इसको ध्यान से देखिएगा। हर कॉर्नर पे क्या है? कॉर्ड लाइक स्ट्रक्चर है। ओके, ठीक है। अब यहां पे ध्यान दीजिएगा, इस कॉर्ड लाइक स्ट्रक्चर के दोनों तरफ ऐसे करके सेल्स अरेंज होती हैं। ठीक है, कॉर्ड लाइक स्ट्रक्चर के दोनों तरफ क्या अरेंज है? सेल्स अरेंज है। और इन्हीं सेल्स को हम लोग कहते हैं हिपैटोसाइट्स। सेल्स को क्या कहते हैं? हिपैटोसाइट्स कहते हैं। तो देखिए पहली चीज क्या है, ये एक हिपैटिक लोब्यूल है, हेक्सागोनल स्ट्रक्चर।
liver के दोनों लोब में ऐसे कई हिपैटिक लोब्यूल्स पाए जाते हैं, ओके। और इनमें एक कॉर्ड लाइक स्ट्रक्चर मैंने बताया जो बीच में है, जो बीच में है इसको हम कहते हैं सेंट्रल वेन। क्या नाम देते हैं? Central vein, central vein, okay. अब आप यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि ये जो यहाँ पे बीच बीच में हमने कहा कि बस मैं एक जगह बना दी हूँ, आप इसको सबको समझ लीजिएगा। फिर देखिए आपको मैंने एक बात बताया था, इसका जो हर एक कॉर्नर है, हर एक कॉर्नर यहाँ पे तीन तरीके की ओपनिंग दिखती हैं, तीन तरीके की ओपनिंग। अब आप कहोगे कि ये तीन तरीके की ओपनिंग या तीन तरीके का, आ, यहाँ पे क्या प्रेजेंट होता है। एक मिनट थोड़ा सा ध्यान देना है यहाँ पे। देखिए यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे एक ओपनिंग खुलती है, दूसरी ओपनिंग इस कॉर्नर पे, कॉर्नर पे, ठीक है, और तीसरी ओपनिंग इस कॉर्नर पे हमें तीन तरीके की ओपनिंग दिखती है, तीन तरीके की ओपनिंग दिखती है। आप इसको ध्यान से समझिएगा। एक ओपनिंग ये, दूसरी ओपनिंग ये, तीसरी ओपनिंग, हर कॉर्नर पे हमें तीन तरीके की ओपनिंग दिखती है। एक क्या होता है, एक क्या होता है समझिएगा, एक ओपनिंग हमारी है हिपैटिक आर्टरी की, किसकी? हिपैटिक आर्टरी की, जो कि liver को ब्लड लेके आता है। आपको पता है कि liver को कौन सी आर्टरी ब्लड लेके आएगी? Hepatic artery. दूसरी ओपनिंग याद करिए, मैंने आपको सर्कुलेटरी सिस्टम पढ़ा दिया है, तो मैंने कहा था सर्कुलेटरी सिस्टम में जो भी एब्जॉर्ब फूड होते हैं इंटेस्टाइन से पहले liver को आते हैं किस वेन के द्वारा? हिपैटिक पोर्टल वेन के द्वारा। तो हिपैटिक पोर्टल वेन दूसरी हो गई, हिपैटिक पोर्टल वेन, ठीक है, हिपैटिक पोर्टल वेन दूसरी हो गई, दूसरी ओपनिंग। और तीसरी ओपनिंग जो होती है वो होती है बाइल डक्ट। कौन सी? बाइल डक्ट। मतलब यहाँ पे हर इसके कॉर्नर में, अब आप कहोगे कि इसका काम क्या है, तो देखिए इन तीनों का काम क्या है, इसको ध्यान से देखिएगा भाई। यहाँ पे मैंने सेल्स बना दिया, सेल्स, ये कौन सी सेल है? हिपेटोसाइट्स। हिपेटोसाइट्स का काम मैंने क्या कहा था, हिपेटोसाइट्स क्या करते हैं? बाइल प्रोड्यूस करते हैं। हिपैटिक आर्टरी आएगी, सबको ब्लड देगी, यहाँ से सबको ब्लड देगी हिपैटिक आर्टरी, चलो सबको ब्लड दे दिया, पहला काम। हिपैटिक पोर्टल वेन क्या कर रहा था भाई, आप बताओगे मुझे। हिपैटिक पोर्टल वेन मैंने कहा था जितने भी एक्सेस कार्बोहाइड्रेट है, एक्सेस ग्लूकोज है, एक्सेस अमाइनो एसिड है, सबको लाके liver में स्टोर कर दिया जाता है, बताया था मैंने। तो ये जितने भी एक्सेस ग्लूकोज होंगे ये सब आके यहाँ पे स्टोर हो जाएंगे। चलो इसका काम है कि एक्सेस ग्लूकोज, एक्सेस फैट, ये सब आके यहाँ पे स्टोर कर दिया liver की सेल में। और तीसरा काम क्या है, ये जो सारी सेल्स क्या प्रोड्यूस करेंगी, बाइल जूस प्रोड्यूस करेंगी। तो बाइल जूस क्या होगा, सबको कलेक्ट करके यहां से एक बाइल डक्ट निकलती है। तो देखिए आर्टरी आ रही है, ये आ रही है और ये जा रहा है बाइल डक्ट यहाँ से। तो हर कॉर्नर पे हमें ऐसे तीन ओपनिंग्स दिखेंगे जिसको हम लोग कहते हैं पोर्टल ट्रायाड। क्या कहते हैं? लिख लीजिए, पोर्टल ट्रायाड कहते हैं। पूछा जाता है पोर्टल ट्रायाड, तो याद रखिएगा इसको हम लोग कहते हैं पोर्टल ट्रायाड, पोर्टल ट्रायाड। अब किसी को यहाँ पे कंफ्यूजन है? किसी को कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। और पूरे के पूरे हिपैटिक लोब्यूल के हर एक सेल से जितना भी डीऑक्सीजनेटेड ब्लड होगा वो ब्लड सारी की सारी यहाँ पे हिपैटिक वेन कलेक्ट करेंगी और हिपैटिक वेन सारी की सारी हिपैटिक वेन मिलके इस चैम्बर में खुलेंगी एक कॉमन ओपनिंग से, जिसको हम कहते हैं सेंट्रल वेन। सेंट्रल वेन क्या है? डीऑक्सीजनेटेड ब्लड लेके ये किससे खुलती है? सेंट्रल वेन से खुलती है और फिर ये चली जाती है किसको? हार्ट को चली जाती है। तो ये पूरा का पूरा स्ट्रक्चर हमने आपको बताया कि देखिए हमने आपको बताया था कि ये हिपैटिक लोब्यूल है, एक हिपैटिक लोब्यूल है, एक हिपैटिक लोब्यूल है, ओके। और हमने क्या कहा कि ये एक क्या है? पोर्टल ट्रायाड है। अब मैं पोर्टल ट्रायाड के बारे में आपको बताऊंगी। हर कॉर्नर पे हमें पोर्टल ट्रायाड मिलते हैं। क्या काम है पोर्टल ट्रायड में? हिपैटिक आर्टरी होती है, हिपैटिक पोर्टल वेन होता है और स्मॉल बाइल डक्ट्स होते हैं। तो जो बाइल डक्ट हैं वो यहाँ से सारी सेल्स से बाइल कलेक्ट, ये क्या है? हिपैटोसाइट्स है भाई। देखिए ये कैसी सेल्स है? ये हिपैटोसाइट्स हैं। हमने कहा था हिपैटो, हिपैटिक लोब्यूल के अंदर क्या प्रेजेंट होता है? हिपैटोसाइट्स। यहाँ से ये बाइल कलेक्ट करेंगे और ये जाएंगे लेके liver को, फिर हम देखेंगे कि ये बाइल डक्ट कहाँ खुलते हैं, ठीक। और हिपैटिक आर्टरी हार्ट से when, blood लेके आ रही है और सारी सेल्स को दे दी। हिपैटिक पोर्टल वेन क्या कर रहा है? हमने कहा था कि स्मॉल इंटेस्टाइन से या इंटेस्टाइन से एक वेन निकलती है, पोर्टल वेन कहते हैं, और वो liver में आके खुलती है। तो जो भी एक्सेस चीज़ें हैं, जैसे ग्लूकोज ज़्यादा है तो ग्लूकोज को लाके liver में स्टोर कर दिया जाता है, ग्लाइकोजेनेसिस कहते हैं जिसको हम क्या कहते हैं? ग्लाइकोजेनेसिस कहते हैं। तो हिपैटिक ये पोर्टल वेन एक्सेस न्यूट्रिएंट को लाके यहाँ पे क्या कर देगी? स्टोर कर देगी, ठीक। तो इसको हम क्या कहते हैं? पोर्टल ट्रायाड कहते हैं। अब हम देख लें पोर्टल, एक बार आप इसको देख लीजिए फटाफट फटाफट देखिए इसको। तो इतनी बात सबको समझ में आ गई है। अब हाँ, एक और चीज हम यहाँ पे आपको बता दें, एक और चीज बता दें, आपने कभी नाम सुना है कि liver में, liver के अंदर इस, इस दो, दो के उस बीच में कुछ ऐसे यहाँ पे फिक्स्ड फैगोसाइटिक सेल्स पाए जाते हैं। क्या पाए जाते हैं? Phagocytic cells. इस फैगोसाइटिक सेल्स को क्या कहते हैं भाई? कफर सेल्स। कफर की स्पेलिंग के यू पी ऐसे होता है, कफर सेल्स। कफर सेल्स क्या है? liver का फैगोसाइटिक सेल है, फैगोसाइटिक सेल।
या इसको आप कह सकते हैं हिपैटिक मैक्रोफेज। क्या कह सकते हैं? हिपैटिक मैक्रोफेज। मैं यहां पे लिख दे रही हूं, this is the hepatic macrophage. Liver के अंदर जो भी फैगोसाइटिक टिश्यू होगा, और ये फिक्स्ड मैक्रोफेज होता है। फिक्स का मतलब देखिए बहुत सारे होते हैं, वांडरिंग होते हैं, कुछ फिक्स होते हैं, तो ये कैसा होता है? फिक्स्ड फैगोसाइटिक सेल है जो कि liver के अंदर पाया जाता है। एम आई क्लियर? इतनी बात सबको समझ में आ गई है पोर्टल ट्रायड? आगे चलें तो देखिए पोर्टल ट्रायड में हमने अभी इसको हम बता दें कि जो पोर्टल ट्रायड है उसका काम क्या-क्या है। तो देखिए ध्यान से देखिए, पोर्टल ट्रायड, पोर्टल ट्रायड में क्या-क्या है, तो आप कहोगे हिपैटिक आर्टरी, ठीक है, हिपैटिक आर्टरी है। दूसरी चीज क्या है, हिपैटिक पोर्टल वेन है, हिपैटिक पोर्टल वेन है, ठीक है। और थर्ड चीज क्या है, bile, bile ducts, bile duct है। इतनी चीज है। आप कहोगे हिपैटिक आर्टरी का काम क्या है, तो लिख लीजिए यहाँ पे, हिपैटिक आर्टरी का काम है donates, donates oxygenated blood to hepatocytes, hepatocytes को ऑक्सीजनेटेड ब्लड देता है ये, ठीक है। हिपैटिक पोर्टल वेन क्या करता है, तो आप कहोगे donates extra glucose and extra fatty acids, extra fatty acids, extra glucose, extra fatty acid and extra amino acid या प्रोटीन कह सकते हो। एक्स्ट्रा प्रोटीन नहीं है क्योंकि अमाइनो एसिड होगा ना, उसके मोनोमर में लेके आएगा ना, extra amino acids. Donates extra glucose, extra fatty acid and extra amino acid, ठीक है, टू हिपैटोसाइट्स। हिपैटोसाइट्स, हिपैटोसाइट्स को वो दे देता है और हिपैटोसाइट्स इसको क्या कर लेते हैं, स्टोर कर लेते हैं। हम आगे आपको बताएंगे, जिसमें से हमेशा याद रखिएगा, जिसमें से क्या होता है, जो ग्लूकोज प्लस फैटी एसिड्स हैं ये तो स्टोर हो जाते हैं, स्टोर इन liver, liver में इनको स्टोर कर लिया जाता है। लेकिन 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 जो एमिनो एसिड होते हैं वो कभी स्टोर नहीं होते।
एमिनो एसिड का पहले क्या होता है, डीएमिनेशन होता है। क्या होता है, डीएमिनेशन। वहां से एमिनो एसिड से एमिनो ग्रुप को निकाल दिया जाता है और फिर ये एमिनो एसिड जो डीएमिनेशन के बाद जो बचता है इसको भेज दिया जाता है यूरिया साइकिल में। किसमें, यूरिया साइकिल में चला जाता है। अब मतलब एम-, हमारी बॉडी में कभी भी प्रोटीन वहाँ पे एमिनो एसिड स्टोर नहीं होता liver में, ये बात याद रखिएगा। उसको यूरिया साइकिल में भेज के यूरिया में कन्वर्ट कर दिया जाता है। किसमें, यूरिया में कन्वर्ट कर दिया जाता है, इतनी बात याद रखिएगा, ठीक। चलिए अगली चीज हमने क्या देखा कि जो बाइल डक्ट है वो क्या करता है, बाइल डक्ट कलेक्ट्स, ये कलेक्ट कर रहा है, collects bile from hepatocytes, from hepatocytes. तो हिपैटोसाइट से ये बाइल कलेक्ट करता है। एम आई क्लियर? तो देख लीजिए यहाँ तक। पोर्टल ट्रायड का मतलब hepatic artery, hepatic portal vein, bile ducts है। ये ऑक्सीजनेटेड ब्लड हिपैटोसाइट्स के देता है, donates extra glucose and extra fatty acid and extra amino acid to hepatocytes, जिसमें से ग्लूकोज और फैटी एसिड तो स्टोर हो जाते हैं, लेकिन एमिनो एसिड जो होता है वो यूरिया साइकिल में एंटर कर जाता है। इतनी बात याद रखिएगा, ठीक है। यूरिया साइकिल भी कहाँ होता है, liver में होता है। और जो बाइल डक्ट है, बाइल डक्ट बाइल कलेक्ट करता है फ्रॉम the hepatocyte. तो पोर्टल ट्रायड I think कि आपको क्लियर हो चुका होगा। हो गया, आगे चलें। देखिए नेक्स्ट, अभी हमने क्या बताया था कि हमारा ये जो liver है, ठीक है, liver देखिए, जिसमें हमने कहा था कि ये सबसे छोटा लोब होता है, यहां से इसके अंदर जितने भी हिपैटिक लोब्यूल्स रहे होंगे वहां से जितनी भी बाइल डक्ट निकलती है बाइल लेके लेफ्ट लोब से, उसको हम कहते हैं left hepatic, left hepatic bile duct. क्या कहते हैं? लेफ्ट हिपैटिक बाइल डक्ट कहते हैं। ये बात याद रखिएगा, जितने भी यहां से बाइल कलेक्ट करके जि-, जितना भी यहाँ पे हिपैटिक लोब्यूल्स था उसके अंदर जितनी भी बाइल थी, मतलब जितने भी हिपैटोसाइट्स थे, वहां से बाइल डक्ट निकली, आप सब आपस में मिलके लेफ्ट हिपैटिक बाइल डक्ट बनाते हैं। और यहाँ से राइट वाले साइड से जितने भी बाइल डक्ट निकले वो बनाते हैं, जितने भी बाइल मतलब, अ, बाइल कलेक्ट करके जितने भी बाइल डक्ट निकले वो आपस में मिलके राइट हिपैटिक डक्ट बनाते हैं। तो देखिए इसको हमने क्या नाम दिया, left hepatic bile duct. Okay, यहां से क्या निकला, यहां से निकला राइट हिपैटिक Bile duct. Okay, clear. अब आप याद रखिएगा, फॉर द टेम्पररी पर्पज यहाँ पे एक गॉल ब्लैडर प्रेजेंट होता है, गॉल ब्लैडर, और ये गॉल ब्लैडर, गॉल ब्लैडर ये लिख लीजिए, this is the gall bladder. Gall bladder क्या करता है? एक्स्ट्रा बाइल को स्टोर करता है। किसको? Storage of bile, storage of bile. तो बाइल प्रोड्यूस कौन करता है? liver, liver के हेपेटोसाइट्स, और गॉल ब्लैडर उसको स्टोर करता है। गॉल ब्लैडर में से भी यहाँ पे देखिए ध्यान से एक चीज मैं बता दूँ, गॉल ब्लैडर से एक डक्ट निकलती है और इस डक्ट को, इस डक्ट को हम लोग कहते हैं सिस्टिक डक्ट। क्या कहते हैं भाई? सिस्टिक डक्ट। लिख लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। गॉल ब्लैडर से जो डक्ट निकली उसको हम लोग कहते हैं सिस्टिक डक्ट, और ये डक्ट, ये दोनों डक्ट ये आपस में मिलके राइट हिपैटिक डक्ट, ठीक है, और लेफ्ट हिपैटिक डक्ट मिलके आपस में ये कॉमन हिपैटिक डक्ट बना लेती हैं। इसको हम क्या कहते हैं? Common hepatic duct. अब ये common hepatic duct cystic duct से फ्यूज हो जाती हैं। किससे फ्यूज हो जाती हैं? सिस्टिक डक्ट से फ्यूज होके एक अलग सी, अलग सी डक्ट बनाती हैं। इस अलग सी डक्ट को हम लोग कहते हैं कॉमन बाइल डक्ट। क्या कहते हैं भाई? Common bile duct, CBD, CBD. यहां तक सबको समझ में आ गया? देख लीजिए एक बार सब लोग ध्यान से देखिए। Left hepatic bile duct, right hepatic bile duct, दोनों मिलके common hepatic bile duct. Okay, gall bladder से सिस्टिक डक्ट, याद रखिएगा सिस्टिक डक्ट गॉल ब्लैडर की डक्ट है, और दोनों मिलके फिर, अ, गॉल सिस्टिक डक्ट और कॉमन हिपैटिक डक्ट ये मिलके कॉमन बाइल डक्ट बना लिया, और ये बाइल लेके जाते हैं। आपको पता होना चाहिए कि बाइल कहाँ जाता है अल्टीमेटली, बाइल जूस का काम क्या होता है। एक बात याद रखिएगा कि जो बाइल है, चलिए मैं इसी को, इसी को मैं आगे बढ़ा रही हूँ, और एक, एक मिनट, वन मिनट, इसी को मैं आगे बढ़ा रही हूँ, आप देखिए ध्यान से। मैं इस टॉपिक का नाम रख दे रही हूँ जंक्शन बिटवीन, इस टॉपिक का मैं नाम रख दे रही हूँ junction between liver, pancreas and intestine. ठीक, किसके किसके बीच? liver, pancrease और इंटेस्टाइन। इस टॉपिक का नाम मैंने रख दिया जंक्शन बिटवीन liver, pancrease और इंटेस्टाइन। अब यहां तक सबको समझ में आ गया, मैं आगे इसी को आगे लेके चल रही हूं। हमें अब कॉमन बाइल डक्ट से मतलब है, किससे मतलब है? कॉमन बाइल डक्ट से। तो देखिए अब ये कॉमन बाइल डक्ट, इसको ध्यान दीजिए, या फिर आप इसको पहले नोट कर लीजिए, नहीं तो फिर बहुत कंफ्यूजन होगा। इसको नोट कर लीजिए, हम इसको अलग बताएंगे। जंक्शन बिटवीन ये वाला मत नोट करिएगा, बस इतना देख लीजिए कि इसकी कौन-कौन सी डक्ट है। जंक्शन मैं आगे बताऊंगी आपको। तो कॉमन बाइल डक्ट एकदम अच्छे से सबको समझ में आ गया होगा कि कॉमन बाइल डक्ट क्या है। सिस्टिक डक्ट और कॉमन हेपेटिक डक्ट दोनों फ्यूज करके क्या बनाए हैं, कॉमन बाइल डक्ट। हम हट जा रहे हैं और आप देख लीजिए। अब यहां तक हो गया, अब हम आगे चलें। अब हम देखते हैं फंक्शन ऑफ liver. Liver का फंक्शन देखते हैं, फंक्शन ऑफ liver. तो इसका सबसे मेन फंक्शन है पहला secretion of bile, secretion of bile या बाइल जूस। अब हम थोड़ा सा बाइल जूस के बारे में देखेंगे। आप सबसे पहली चीज ये लिखिएगा कि बाइल जूस में, अब हम बाइल जूस को देख रहे हैं, देयर इज नो एंजाइम, यहाँ पे एंजाइम, कोई भी एंजाइम नहीं होता। First and most important point, bile juice में कोई भी एंजाइम नहीं होता। तो होता क्या है इसके पास, इसके पास होता है बाइल पिगमेंट। क्या होता है, बाइल पिगमेंट्स। और वो दो पिगमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है, एक होता है bilirubin and biliverdin, bilirubin and biliverdin. और याद रखिएगा ये दोनों एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट ऑफ liver होते हैं, excretory product of liver, liver के एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट होते हैं बिलीरुबिन और बिलीवर्डिन। बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको नोट जरूर कर लीजिएगा। एक्चुअली बिलीरुबिन येलो कलर का होता है और बिलीवर्डिन ग्रीन कलर का होता है। एक बात लिख लीजिएगा इसको, ये येलो कलर का होता है और ये ग्रीन कलर का होता है। ओके, और अगर हम बात करें बिलीरुबिन की, तो बिलीरुबिन कार्निवोर्स में ज्यादा होता है। किसमें? मोर इन कार्निवोर्स, कार्निवोर्स में ज्यादा होता है। और biliverdin more in herbivores, herbivores में ये ज्यादा होता है। किसमें? हर्बीवोर्स में ज्यादा होता है। तो ये तो हो गया बाइल पिगमेंट, यहां तक सबको समझ में आ गया है, देख लीजिए एकदम ध्यान से।
उसके बाद दूसरी चीज होती है यहाँ पे फंक्शन ऑफ liver में हम आगे चल रहे हैं, liver का बाइल का फंक्शन थर्ड थ्री, बाइल क्या प्रोड्यूस करता है? Bile produces bile salt, sorry bile, bile consist of bile salt. यहाँ पे क्या होते हैं? बाइल सॉल्ट्स होते हैं। कभी-कभी पूछ दिया जाता है बाइल सॉल्ट क्या होता है, तो याद रखिएगा यहाँ पे कौन-कौन से बाइल सॉल्ट होते हैं। एक होता है sodium taurocholate, taurocholate, sodium glycocholate, ठीक है। दूसरा फॉस्फोलिपिड, ये बहुत इंपॉर्टेंट है फॉस्फोलिपिड, और उस फॉस्फोलिपिड का नाम है लेसिथिन, और इसका मैं काम भी आपको बताऊंगी, यही इमल्सिफिकेशन करता है। बाइल जो है फैट का इमल्सिफिकेशन करता है, हम आगे आपको बताएंगे। फॉस्फोलिपिड, उसके अलावा ग्लाइकोलिपिड, ग्लाइकोलिपिड, इसके अलावा कोलेस्ट्रॉल, कोलेस्टेरॉल, तो ये सब है बाइल सॉल्ट, इसको याद रखिएगा। दो बाइल सॉल्ट होते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, फॉस्फोलिपिड्स, ग्लाइकोलिपिड्स और कोलेस्ट्रॉल प्रेजेंट होता है, लेकिन बाइल में कोई एंजाइम नहीं होता। बाइल पिगमेंट होता है, बाइल सॉल्ट होता है, फॉस्फोलिपिड, ग्लाइकोलिपिड और कोलेस्ट्रॉल होता है, लेकिन there is no enzyme in bile. ये बहुत अच्छे से आपको समझना है क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से पूछा जा सकता है, ठीक है। चलिए अब अगर हम बाइल का ही फंक्शन देख लें तो देखिए function of bile, functions of bile, bile का फंक्शन देख लें। अभी हम liver का फंक्शन पढ़ रहे हैं। liver के फंक्शन में पहला क्या है, liver बाइल प्रोड्यूस करता और उस बाइल के बारे में हम लोग पढ़ रहे हैं। तो बाइल का जो फंक्शन है, सबसे पहला और इंपॉर्टेंट फंक्शन, देखिए सबसे पहला फंक्शन है emulsification of, emulsification of fat. अरे वाह, बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए ये तो आप एकदम अंडरलाइन कर ही लीजिएगा, फैट का इमल्सिफिकेशन करता है, क्योंकि देखिए मेरी बात को ध्यान समझिएगा, जो बाइल होता है, फैट जो होते हैं या लिपिड कह लो आप इसको, लिपिड कह लो, लिपिड बहुत बड़े-बड़े पार्टिकल में इस तरीके से अपने आप को अरेंज किए रहते हैं। इसका रीजन भी मैं आपको बताऊंगी, ओके, इसका रीजन मैं आपको बताऊंगी कि फैट के जो बड़े ड्रॉपलेट्स होते हैं, लार्जर ड्रॉपलेट्स, यहाँ पे मैं लिख दूं लार्ज फैट ड्रॉपलेट, जो लार्ज फैट ड्रॉपलेट्स होते हैं उसको बाइल क्या करता है, बाइल, क्योंकि बाइल के पास क्या है, फास्फोलिपिड है, सॉल्ट है, वो उसको तोड़ देता है स्मॉलर फैट पार्टिकल में, ठीक है। बाइल सॉल्ट इसको क्या करता है, स्मॉलर फैट पार्टिकल में तोड़ देता है, स्मॉलर फैट पार्टिकल्स में तोड़ देता है, जिसको मिशल्स कहते हैं। क्या कहते हैं? मिसल्स। आगे इसको हम बताएंगे भी। तो बस इतना याद रखिएगा, emulsification of fat is the first function of bile. Second function क्या है? सेकेंड फंक्शन याद रखिएगा, एक्टिवेशन ऑफ पैनक्रियाटिक लाइपेज, बहुत इंपॉर्टेंट है, एक्टिवेशन ऑफ पैनक्रियाटिक लाइपेज, क्योंकि पैनक्रियाटिक लाइपेज जो है, लाइपेज क्या करता है? लाइपेज ध्यान से देखिए, जो पैनक्रियाटिक लाइपेज है, लाइपेज एक फैट डाइजेस्टिंग एंजाइम है और लाइपेज कभी भी बड़े फैट पार्टिकल पे एक्ट नहीं कर पाता। इसी वजह से बाइल पहले बड़े फैट पार्टिकल को छोटे फैट पार्टिकल में तोड़ता है, तब जाके लाइपेज उस पर एक्ट कर पाता है। तो लाइपेज को एक्ट करने के लिए बाइल की जरूरत पड़ी, ठीक है, क्योंकि बाइल ने पहले बड़े फैट पार्टिकल को छोटे फैट पार्टिकल में तोड़ा, तब जाके लाइपेज उस छोटे फैट पार्टिकल को डाइजेस्ट करे, करेगा। तो इसलिए हम कहते हैं एक्टिवेशन ऑफ पैनक्रियाटिक लाइपेज कौन करता है? बाइल। और थर्ड क्या है? बाइल फैट का इमल्सिफिकेशन भी करता है और फैट के एब्जॉर्प्शन में भी इंपॉर्टेंट रोल है। तो एब्जॉर्प्शन लिख लीजिए, absorption of, absorption of fat and absorption of fat and fat soluble vitamins, fat soluble, soluble vitamins. और फैट सॉल्युबल विटामिन्स क्या है जल्दी से बताओ आप, ए डी ई के। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शन है बाइल का, जल्दी से इसको फटाफट लिख लीजिए। Absorption of fat and fat soluble. तो बाइल के तीन काम, बाइल के तीन काम फटाफट लिखेंगे आप। पहला क्या था? सबसे पहला इमल्सिफिकेशन ऑफ फैट। इमल्सिफिकेशन का मतलब क्या है? जैसे आप इसको ऐसे भी समझ सकते हैं, इस चीज को अगर आपको नहीं समझ में आ रहा तो आप इसको देखिए, इमल्सिफिकेशन ऑफ फैट मैंने लिखा हुआ है। जैसे आप क्या करेंगे कि एक बर्तन आपने लिया, घर में भी ये एक्सपेरिमेंट आप कर सकते हैं, उस बर्तन में फैट मतलब कोई ऑयल के ड्रॉप्स डाल दीजिए, आप उस ऑयल के उसमें पानी डाल दीजिए और ऑयल का ड्रॉप डाल दीजिए, ठीक है। और सेम उसको क्या करिए, खूब तेजी से हिलाइए, कितना भी हिला लेंगे लेकिन क्या वो ऑयल का जो आपको ड्रॉपलेट दिखता है वो घुल जाएगा उसमें? नहीं घुलेगा, बिल्कुल नहीं घुलेगा वो। क्यों? क्योंकि वो वाटर इनसॉल्युबल है। इसी तरीके से हमारी बॉडी में जितने भी फैट होते हैं, फैट जो फैट होते हैं और हमारी बॉडी में क्या है, ल्यूमन में वाटर ही तो भरा हुआ है, वो वहां पे घुलता नहीं है। उसको घोलने के लिए आपको क्या करना होगा, आप आइए घर वाले एक्सपेरिमेंट में, आप जिस बर्तन में आपने तेल लिया है, पानी लिया है, उसमें आप थोड़ा सा डिटर्जेंट डाल दीजिए।
थोड़ा सा डिटर्जेंट डाल दीजिए और वो डिटर्जेंट क्या करेगा, मतलब वो सॉल्ट है एक तरीके का, वो डिटर्जेंट उसको छोटे-छोटे पार्टिकल में तोड़ देता है, तब वो ऑयल का ड्रॉपलेट टूट जाता है। सेम उसी तरीके से हम क्या करेंगे, हमारी बॉडी में जो बाइल होता है, बाइल में जो डिटर्जेंट है फास्फोलिपिड है, अभी मैंने बताया था एक सॉल्ट है फॉस्फोलिपिड या आ, हम कह सकते हैं क्या नाम है लेसिथिन, वो उसके छो, उसको छोटे-छोटे जो फैट के ड्रॉपलेट होते हैं, बड़े ड्रॉपलेट, उनको छोटे-छोटे ड्रॉपलेट में तोड़ देता है। अब जाके वो छोटे ड्रॉपलेट में अगर टूट गया है तो जाके उसका डाइजेशन हो पाएगा और पैनक्रियाटिक लाइपेज उसको छोटे-छोटे पार्टिकल में फिर तोड़ देता है या उसको डाइजेस्ट कर देता है। तो सेम यही चीज़ है, इमल्सिफिकेशन इसी को कहते हैं। और दूसरा काम है बाइल का, हमने क्या कहा, एक्टिवेशन ऑफ पैनक्रियाटिक लाइपेज, और तीसरा है absorption of fat and fat soluble vitamins. इतनी चीज़ सबको समझ में आ गई है, यहाँ तक किसी को कोई कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। ओके, तो ये तो हमने देखा कि ये liver के फंक्शन हम लोग पढ़ रहे थे ना, फंक्शन ऑफ liver. देखिए ध्यान से, फंक्शन ऑफ liver में पहला है सिक्रीशन ऑफ बाइल जूस, और बाइल जूस के फंक्शन हम लोग पढ़ रहे थे, bile consist of whatever the things. अब दूसरा फंक्शन, फंक्शन ऑफ liver को हम आगे बढ़ा रहे हैं और देखते हैं, फंक्शन ऑफ liver को ही हम आगे बढ़ा रहे हैं। देखिए मैं लिख भी दे रही हूं, फंक्शन ऑफ liver. Liver का दूसरा फंक्शन है synthesis of urea, synthesis of urea. Liver में यूरिया साइकिल होती है, ये बात तो सबको पता होगा। कौन सी साइकिल? Urea cycle. और यूरिया साइकिल को और क्या कहते हैं? क्रेब्स हेंसलीट साइकिल कहते हैं, हेंसलीट साइकिल। आगे हम लोग यूरिया साइकिल पढ़ेंगे एक्सक्रीटरी सिस्टम में, या फिर इसी को ऑर्निथीन, ऑर्निथीन साइकिल भी कहते हैं। तो liver में क्या होता है? यूरिया साइकिल होता है। This is the most important thing, ठीक है। और फिर क्या होता है? Liver is the, liver is the first reservoir of, first reservoir of blood. Blood को ये स्टोर भी करता है। थर्ड, फोर्थ चीज लिख लीजिए, liver is the, we can say liver क्या है? Synthesis of blood protein, synthesis of blood proteins. बहुत सारी प्लाज्मा प्रोटीन्स, ब्लड प्रोटीन ना लिखिए आप प्लाज्मा प्रोटीन लिख लीजिए। तो बहुत सारी ऐसी प्लाज्मा प्रोटीन्स हैं, जैसे उस प्लाज्मा प्रोटीन का नाम होता है एल्ब्यूमिन, ठीक है, एल्ब्यूमिन, ग्लोब्यूलिन, एल्ब्यूमिन, ग्लोब्यूलिन और फाइब्रिनोजन, ये सब। तो blood plasma protein and clotting factor, clotting factor, ठीक है, इसकी सिंथेसिस कौन करता है? liver करता है। ओके, इसके बाद हम और देखते हैं, it also act as, next point liver का हम देख लें, फोर्थ या जो भी है five, also act as Erythropoietic organ. Erythropoietic organ, erythropoietic organ का मतलब होता है जहां पे ब्लड बनता है। तो हमने ये बात आपको बताई थी कि पहले योक सैक में बनता है, फिर liver में बनता है। तो erythropoietic organ in, in foetus, foetus, ठीक है, और बाद में जाके बोन मैरो में बनता है। ये बात मैंने आपको बताया था, ठीक है, इरिथ्रोपोइटिक ऑर्गन। इसके बाद liver और क्या करता है, liver, नेक्स्ट चीज डिटॉक्सिफिकेशन, डिटॉक्सिफिकेशन का भी काम करता है। जो भी टॉक्सिक चीजें हैं उसको डिटॉक्सिफाई करना। liver और क्या करता है, this also act as we can say, एक और चीज है secretions of, secretions of histamine and serotonin, serotonin from mast cell, mast cell. तो बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो liver क्या करता है, liver के ये सब काम है। इतनी चीज आपको समझ में आ गई है, सबको कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ठीक है। आगे चलें, इसको देख लीजिए, नोट कर लीजिए, इसको फटाफट नोट कर लीजिए। अब देखिए इसके सारे काम नोट कर लीजिए। फिर liver की कुछ एबनॉर्मेलिटी होती है, उस एबनॉर्मेलिटी को हम लोग एकदम चैप्टर के लास्ट में पढ़ेंगे। ये बात तो मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है कि जितनी भी एबनॉर्मेलिटीज होती है उसको हम लास्ट में, जैसे liver सिरोसिस हो गया, जॉन्डिस हो गया, ये सारी चीज़ हम एक चैप्टर के एकदम लास्ट में सारे के सारे एबनॉर्मेलिटी पढ़ेंगे। तो this is all about the liver. अब देखिए किसी को कोई दिक्कत है, हम एकदम स्टार्टिंग से बता दें, क्या कभी भूल पाएंगे liver को? नहीं, liver को कभी भूला नहीं जा सकता, क्योंकि ये क्या है, यहाँ पे एक बात याद रखिएगा, इसको हिपैर कहते हैं, लार्जेस्ट ग्लैंड ऑफ बॉडी है, just above the stomach and below the diaphragm towards the right side of the body. Next क्या है, ये सब सी चीज़ें जो मैंने आपको बताया है। लेफ्ट लोब छोटा होता है, राइट लोब बड़ा होता है। उसके बाद देखिए ईच लोब में हिपैटिक लोब्यूल्स होता है, है ना, हर लोब में हिपैटिक लोब्यूल्स होता है। Structural and functional unit of liver hexagonal होता है, surrounded by Glisson's capsule, consist of hepatocytes, produce of produce the bile juice. और एक हिपैटिक लोब्यूल का मैंने स्ट्रक्चर बनाया हुआ है, इसमें पोर्टल ट्रायड के बारे में मैंने अच्छे से बताया है, इसको ध्यान से देख लीजिएगा। फिर देखिए उसके बाद क्या है, यहाँ पे मैंने पोर्टल ट्रायड को बाकायदा, अ, एक्सप्लेन भी किया है कि इसमें क्या-क्या आता है और इनका काम क्या-क्या है। ओके, देख लीजिए एक बार पोर्टल ट्रायड का काम। ओके, अब आगे देखिए हमने ये liver के बारे में सारे इसके जो कौन-कौन सी डक्ट हैं बाइल लेके आती हैं, कॉमन बाइल डक्ट क्या होता है, सिस्टिक डक्ट क्या होता है, ये भी बताया। फिर liver का फंक्शन क्या है, सिक्रेशन ऑफ बाइल जूस देर, और बाइल का फंक्शन क्या है ये भी मैंने बताया। और फिर कलेक्टिवली liver का फंक्शन हमने आपको बताया है। तो बाइल का फंक्शन याद रखिएगा, liver का फंक्शन याद रखिएगा। अब आगे चलें, देखिए liver हो गया भाई। अब हम अगली चीज पढ़ते हैं, दैट इज द, हाँ, क्या पढ़े, हाँ pancrease. नेक्स्ट आ जाते हैं हम लोग pancrease. पहली चीज याद रखिएगा कि pancreas is a heterocrine gland. कैसी ग्लैंड है? हेटेरोक्राइन ग्लैंड है, या फिर इसी को आप कहते हैं मिक्स्ड ग्लैंड, मिक्स्ड ग्लैंड, या इसी को आप कहते हैं कंपोजिट ग्लैंड। क्या नाम देते हैं? Composite gland. तो pancrease एक हेटेरोक्राइन ग्लैंड है, मिक्स्ड ग्लैंड है या कंपोजिट ग्लैंड है। Just below the stomach, stomach के जस्ट बिलो पाई जाती है pancrease. तो कहां पे है ये? सी एक just below stomach towards left side, towards left side. एक लीफ लाइक ग्लैंड होती है, लीफ लाइक ग्लैंड, पत्ती जैसी ग्लैंड होती है। अभी हम इसको बताएंगे। अब देखते हैं हम इसको, हेटेरोक्राइन ग्लैंड है, कंपोजिट ग्लैंड है, इसमें क्या है इसको ध्यान से समझिए। कंपोजिट ग्लैंड है, इसमें दो पार्ट होते हैं इसके। हमने कहा हेटेरोक्राइन या मिक्स्ड ग्लैंड का मतलब इसमें एक्सोक्राइन पार्ट भी होता है, एक्सोक्राइन पार्ट, और इसमें एंडोक्राइन पार्ट भी होता है, एंडोक्राइन पार्ट। पहले देखिए इसका जो एक्सोक्राइन पार्ट है is called as pancreatic acini. Note करते रहिएगा एकदम अच्छे से। एक्सोक्राइन पार्ट को क्या कहते हैं? पैनक्रियाटिक एसिनाई कहते हैं, और इसके एंडोक्राइन पार्ट को कहते हैं islets of Langerhans, islets of Langerhans. क्या कहते हैं? लैंगरहैंस की द्वीपिकाएं, आइलेट्स ऑफ लैंगरहैंस। यहां तक किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। जो पैनक्रियाटिक एसिनाई है, ठीक है, ये सिक्रीट करता है पैनक्रियाटिक जूस। क्या करता है? Secretes pancreatic juice. हम आगे देखेंगे पैनक्रियाटिक जूस में क्या-क्या होता है। और आइलेट्स ऑफ लैंगरहैंस में अगेन कई तरीके की सेल्स होती हैं, अल्फा सेल्स, ठीक है, बीटा सेल्स, गामा सेल्स और डेल्टा सेल्स, ठीक है। हम डेल्टा और गामा सेल्स के फंक्शन हम जब, ए, एंडोक्राइन सिस्टम पढ़ेंगे तो वहां पे देखेंगे। आपको पता भी होगा अल्फा सेल्स क्या सिक्रीट करता है, ग्लूकेगॉन हार्मोन, है ना, ग्लूकेगॉन। और बीटा सेल्स क्या सिक्रीट करता है, इंसुलिन। क्या सिक्रीट करता है, इंसुलिन सिक्रीट करता है। ये हम फिर उसमें इन सब का काम वहां पे पढ़ेंगे, हार्मोन में पढ़ेंगे, ठीक। तो एक बार इसको देख लीजिए, pancrease क्या है भाई, ध्यान से देखिए। pancrease एक हेटेरोक्राइन ग्लैंड है, मिक्स्ड ग्लैंड है, just below the stomach towards the left side, leaf like gland होती है।
मिक्स्ड या कंपोजिट ग्लैंड इसको कहेंगे, क्यों? क्योंकि इसमें एक्सोक्राइन और एंडोक्राइन दोनों पार्ट होता है। एक्सोक्राइन पार्ट को पैनक्रियाटिक एसिनाई कहते हैं और एंडोक्राइन पार्ट को आइलेट्स ऑफ लैंगरहैंस कहते हैं, लैंगरहैंस की द्वीपिकाएं कहते हैं। और ये क्या सिक्रीट करते हैं, इनमें कई तरीके की सेल्स होती हैं, अल्फा सेल्स, बीटा सेल्स और गामा सेल्स। नोट करिए इसको, फटाफट नोट करिए। यहाँ तक किसी को दिक्कत है? नहीं। अभी हम आगे चलेंगे, इसके बारे में एकदम डिटेल में पढ़ेंगे। देखिए अब हम देखते हैं कि है क्या ये पैनक्रियास। जैसे सपोज करिए ये हमारा स्टमक है, ठीक है, ये स्टमक है, ये हमारा स्टमक के बाद ये हमारा ऐसे सी शेप डिओडेनम होता है। क्या होता है? सी शेप डिओडेनम। इसी के यहाँ पे ऐसे एक लीफ लाइक ग्लैंड होती है जिसको हम कहते हैं पैनक्रियास। क्या नाम देते हैं? पैनक्रियास। देखिए स्टमक के जस्ट नीचे, और इसमें इस pancrease में ध्यान दीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है जो मैं बताने वाली हूँ। अब यहाँ पे क्या होता है, हमने कहा कि ये है पैनक्रियाटिक एसिनाई। क्या है? पैनक्रियाटिक एसिनाई। इसका इस तरीके से यहाँ पे क्या होता है, पैनक्रियाटिक एसिनाई, और बीच बीच में, बीच बीच में, बीच बीच में बहुत थोड़े अमाउंट होते हैं किसके, आइलेट्स ऑफ लैंगरहैंस। तो दो तरीके के यहाँ पे गुच्छे दिख रहे हैं हमें। एक जो मैंने व्हाइट कलर से बनाया हुआ है उसको हमने नाम दे दिया पैनक्रियाटिक एसिनाई, ठीक है, और जो मैंने पिंक कलर से बनाया हो उसको हमने नाम दिया आइलेट्स ऑफ लैंगरहैंस। क्या नाम दे दिया? Islets of Langerhans. अब देखिए ये पैनक्रियाटिक एसिनाई क्या करते हैं, पैनक्रियाटिक जूस सिक्रीट करते हैं, और इनकी छोटी-छोटी डक्ट इस कलर से जो मैंने बनाया हुआ है, छोटी-छोटी डक्ट हैं, ये एक डक्ट हो गई, ये एक डक्ट हो गई, तो ये छोटी वाली डक्ट को कहते हैं डक्ट ऑफ सेंटोरिनी। क्या कहते हैं? Duct of Santorini. तो जितनी भी छोटी-छोटी डक्ट हैं, ये हो गया, ये छोटी वाली डक्ट है, ये छोटी वाली, तो ढेर सारी डक्ट मिलके क्या बनाती है, डक्ट ऑफ सेंटोरिनी। और ये क्या करते हैं, पैनक्रियाटिक जूस को कलेक्ट करते हैं, और सारी डक्ट ऑफ सेंटोरिनी देख रहे हैं मिलके एक कॉमन पैनक्रियाटिक डक्ट बना रही है, मेन पैनक्रियाटिक डक्ट। और इस मेन पैनक्रियाटिक डक्ट को क्या कहते हैं, मेन पैनक्रियाटिक डक्ट को कहते हैं डक्ट ऑफ विरसंग। क्या कहते हैं? डक्ट ऑफ विरसंग। कितना अच्छा है ना, duct of Santorini accessory pancreatic duct है, एक्सेसरी पैनक्रियाटिक डक्ट है, और ये सारी डक्ट ऑफ सेंटोरिनी मिलके मेन पैनक्रियाटिक डक्ट बना रही है जिसको कहते हैं डक्ट ऑफ विरसंग। और डक्ट ऑफ विरसंग आके फिर ये कॉमन पैनक्रियाटिक डक्ट ये हो गया duct of Wirsung, main pancreatic duct. Okay, यहाँ तक किसी को कोई कंफ्यूजन है तो बताइए। देख लीजिए सब लोग देख लीजिए एकदम अच्छे से।
बिल्कुल कोई चीज कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, नहीं है ना? आगे चलें, अब आगे आते हैं हम, हम देखते हैं कि ये जो हमारा पैनक्रियाटिक जूस है उसमें कौन-कौन से एंजाइम्स हैं। ओके, क्या-क्या है पैनक्रियाटिक जूस में, ठीक है। चलिए आगे आए। पैनक्रियाटिक एसिनाई ने क्या सिक्रीट किया? पैनक्रियाटिक जूस सिक्रीट्स क्या किया? Pancreatic juice. इस पैनक्रियाटिक जूस में हम कहेंगे क्या-क्या है? पैनक्रियाटिक एंजाइम है। तो देखिए पैनक्रियाटिक जूस में क्या है, पहले हम जरा ध्यान से देख लेते हैं। इस जूस में दो पार्ट होते हैं, एक तो पैनक्रियाटिक एंजाइम्स का पार्ट है, यहाँ पे ढेर सारे एंजाइम्स होते हैं। इसके अलावा इस जूस में बाइकार्बोनेट आयन भी होता है। क्या होता है? बाइकार्बोनेट आयन। इसका मैं अभी आपको फंक्शन भी बताऊंगी क्यों बाइकार्बोनेट आयन होता है। अब हम पैनक्रियाटिक एंजाइम्स को डिस्कस करेंगे डिटेल में। पैनक्रियाटिक एंजाइम्स कई तरीके के होते हैं। एक तो protein digesting enzyme, protein digesting enzyme, यहाँ पे और क्या होता है? कार्बोहाइड्रेट डाइजेस्टिंग एंजाइम, ठीक है। यहाँ पे और क्या होता है? Lipid digesting enzyme, lipid digesting enzyme, और यहाँ पे और क्या होता है? यहाँ पे होता है न्यूक्लिक एसिड डाइजेस्टिंग एंजाइम। इतने सारे एंजाइम होते हैं, ठीक है, न्यूक्लिक एसिड डाइजेस्टिंग एंजाइम। जितने भी प्रोटीन डाइजेस्टिंग एंजाइम हैं, ध्यान से देखिए, वो सब इनएक्टिव होते हैं। कैसे होते हैं? Inactive enzymes called as zymogens. क्या कहते हैं इसको? जाइमोजेंस कहते हैं। आगे मैं इसके बारे में आपको एंजाइम पढ़ाऊंगी तो बताऊंगी जाइमोजेंस उनको कहते हैं जो भी इनएक्टिव एंजाइम होते हैं, जो ऐसे एंजाइम जो इनएक्टिव फॉर्म में सिक्रीट होते हैं उनको जाइमोजेंस कहते हैं। और प्रॉपर टाइम आने पे वो क्या हो जाते हैं? एक्टिवेट हो जाते हैं। प्रॉपर टाइम आने पे वो एक्टिवेट होते हैं, वो हमेशा इनएक्टिव फॉर्म में सिक्रीट होते हैं। प्रॉपर टाइम और प्रॉपर प्लेस पे ये एक्टिवेट होते हैं। अब हम इस जाइमोजन की बात करें तो देखिए क्या क्या है, पहले इसको हम अभी देखेंगे आगे। कार्बोहाइड्रेट डाइजेस्टिंग एंजाइम, ये देखिए जाइमोजन में मैं लिख दे रही हूँ कौन कौन सा जाइमोजन है। एक होता है ट्रिप्सिन, ट्रिप्सिनोजेन, ठीक है। दूसरा है काइमो ट्रिप्सिनोजेन, ठीक है, तीसरा है carboxy pro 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 carboxy peptidase, pro carboxy peptidase, और चौथा है प्रो इलास्टेज। तो देखिए इतने प्रोटीन डाइजेस्टिंग एंजाइम होते हैं जो इनएक्टिव फॉर्म में होते हैं, ये सब पैनक्रियाटिक एंजाइम है, याद रखिएगा, ठीक। अब आते हैं हम कार्बोहाइड्रेट डाइजेस्टिंग एंजाइम। तो कार्बोहाइड्रेट डाइजेस्टिंग एंजाइम को कहते हैं पैनक्रियाटिक अमाइलेज। क्या कहते हैं? पैनक्रियाटिक अमाइलेज, ठीक है। Pancreatic amylase very very important, okay, इतनी चीज याद रखिएगा। लिपिड डाइजेस्टिंग एंजाइम को कहते हैं पैनक्रियाटिक लाइपेज। क्या नाम दिया हमने इसको? पैनक्रियाटिक लाइपेज। तो ये पैनक्रियाटिक लाइपेज होता है। और न्यूक्लिक एसिड डाइजेस्टिंग एंजाइम मतलब न्यूक्लिक एसिड क्या है? डीएनए एंड आरएनए है। और यहाँ पे पहली बार न्यूक्लिक एसिड का डाइजेशन स्टार्ट होता है इस एंजाइम से, और वो क्या होते हैं? न्यूक्लिएजेस। न्यूक्लिएजेस मतलब डीएनए को डाइजेस्ट करने वाला डीएनएजेस और आरएनए को डाइजेस्ट करने वाला आरएनएजेस। देख लीजिए, देख लीजिए, यहाँ पे कोई कंफ्यूजन किसी को नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पे हमने लिखा है pancreatic acini secrete pancreatic juice, और पैनक्रियाटिक जूस में पैनक्रियाटिक एंजाइम्स होते हैं और बाइकार्बोनेट आयन होता है, ठीक है। बाइकार्बोनेट आयन पैनक्रियाटिक एंजाइम्स में क्या क्या है एक बार इसको ध्यान से देख लीजिए, नोट करिए फटाफट, और आगे मैं इसके बारे में अभी और आपको इंटरेस्टिंग चीज़ें बताने वाली हूँ, और भी अच्छी चीज़ें हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है। इतनी बात सबको समझ में आ गई, आगे चलें। देखिए अब जो मैंने पैनक्रियाटिक प्रोटीन डाइजेस्टिंग एंजाइम लिखा है, प्रोटीन पैनक्रियाटिक, ठीक है, प्रोटीन डाइजेस्टिंग एंजाइम, इनका एक्टिवेशन देख लीजिए, डाइजेशन एंजाइम्स आप ऐसे लिख सकते हैं, activation of pancreatic protein digesting enzyme, digestion, digesting. अभी ये इनएक्टिव फॉर्म में थे तो ये एक्टिवेट कैसे होंगे, देखिए ध्यान से समझिए। अब यहाँ पे आ जाइए, यहाँ पे इस वाले डायग्राम में आइए, इस वाले डायग्राम में बहुत इंपॉर्टेंट है, समझिए इस डायग्राम को अच्छे से समझिए। देखिए ये हमारा क्या है, ये हमारा स्टमक है, नो डाउट स्टमक के बारे में हम लोग सब कुछ पढ़ चुके हैं। ये हमारा डिओडेनम है, डिओडेनम है ना, डिओडेनम। और डिओडेनम किसका पार्ट है? Small intestine. डिओडेनम की जो म्यूकोसा है बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा। इसकी जो म्यूकोसा है, एपिथेलियल म्यूकोसा में यहाँ पे एक बड़ा इंपॉर्टेंट एंजाइम होता है। इसकी म्यूकोसा की एपिथेलियल, मतलब एपिथेलियल म्यूकोसा एक एंजाइम सिक्रीट करता है। इस एंजाइम का नाम होता है एंटेरोकाइनेज। तो डिओडेनम की जो एपिथेलियल म्यूकोसल एपिथेलियम है, mucosal epithelium secretes enzyme called as enterokinase. Enterokinase या एंटेरोपेप्टिडेज भी कह सकते हैं, एंटेरोपेप्टिडेज। अब देखिए, अब आपको समझ में आ गया कि ये एंजाइम कहां से सिक्रीट होता है, डिओडेनम की म्यूकोसल एपिथेलियम से। डिओडेनम की जब म्यूकोसा एंटेरोपेप्टिडेज सिक्रीट करती है और यहां से पैनक्रियाज के सारे के सारे एंजाइम्स आ रहे हैं और कहां आएंगे? सबसे पहले इसी में आएंगे, डिओडेनम में खुलेंगे, डिओडेनम में खुलेंगे। आगे मैं इसके बारे में बताऊंगी आपको, बहुत अटेंटिव होके देखना है। अब ये जितने भी इनएक्टिव एंजाइम्स थे यहीं पे आएंगे ना, और उनको सबसे पहले एक्टिवेट यही करता है एंटेरोकाइनेज। अब ये एक्टिवेशन हम आगे देखने वाले हैं। देखिए ये एक्टिवेशन कैसे होता है। सबसे पहले ये क्वेश्चन पूछा भी जा चुका है पीजीटी में या फिर जीआईसी में या PGT या टीजीटी में ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है, टीजीटी में पूछा गया था। सबसे पहले क्या होता है कि जो हमारा ट्रिप्सिनोजेन है, देखिए ध्यान से, ट्रिप्सिनोजेन इसका एक्टिवेटर होता है एंटेरोकाइनेज। ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है। एंटेरोकाइनेज इसको एक्टिवेट कर देता है किसमें? ट्रिप्सिन में। किसमें? ट्रिप्सिन में। तो ट्रिप्सिन का एक्टिवेटर डायरेक्टली पूछा जाता है कौन है? एंटेरोकाइनेज। और आपको अभी अभी मैंने बताया एंटेरोकाइनेज कहां से रिलीज होता है? इंटेस्टाइनल म्यूकोसा से रिलीज होता है। इंटेस्टाइनल म्यूकोसा या म्यूकोसल एपिथेलियम ऑफ इंटेस्टाइन या डिओडेनम, ठीक, कोई टेंशन नहीं। अब ये ट्रिप्सिन ऑटो कैटलिस्ट का काम करता है। ऑटो कैटलिस्ट का मतलब अब इसके जितने भी पैनक्रियाटिक एंजाइम इनएक्टिव एंजाइम थे उनको खुद ही ये एक्टिवेट करेगा। कैसे? देखिए ये ट्रिप्सिन क्या करता है, पहली, पहला एक्टिवेटर है ये काइमोट्रिप्सिनोजेन को, काइमोट्रिप्सिनोजेन को कन्वर्ट कर देता है काइमोट्रिप्सिन में। तो काइमोट्रिप्सिनोजेन कैसा था? इनएक्टिव था। कैसा था? इनएक्टिव। और इसको ये क्या कर देता है? एक्टिव कर देता है, ठीक। ट्रिप्सिनोजेन कैसा था? इनएक्टिव था, और इसको ट्रिप्सिन में एक्टिव किसने किया? एंटेरोकाइनेज। दूसरा काम ट्रिप्सिन क्या करता है? तो देखिए दूसरा काम ये क्या करता है, ये प्रोकार्बोक्सी, प्रोकार्बोक्सी पेप्टिडेज को कन्वर्ट कर देता है कार्बोक्सी पेप्टिडेज में। किसमें? कार्बोक्सी पेप्टिडेज में। तो प्रो कार्बोक्सी पेप्टिडेज कैसा है? इनएक्टिव है, इसको भी ट्रिप्सिन ही एक्टिव फॉर्म में कन्वर्ट करता है। और तीसरा काम ट्रिप्सिन खुद क्या करता है, इसको मैं मिटा रही हूं, ठीक है, थोड़ा सा मिटा रही हूं, देखिए। ट्रिप्सिन तीसरा काम और क्या करता है, ये प्रो इलास्टेज को, प्रो इलास्टेज को, इलास्टेज, इलास्टेज को इलास्टेज में कन्वर्ट कर देता है। तो ये कैसा था भैया? प्रो इलास्टेज इनएक्टिव था, ये इनएक्टिव था और ये इसको एक्टिव फॉर्म में कन्वर्ट कर देता है। यहां तक किसी को कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। और ये क्या है, हमने लिखा है activation of, activation of protein digesting enzyme of pancreas. Pancreas के प्रोटीन डाइजेस्टिंग एंजाइम को कैसे कैसे एक्टिवेट किया जाता है, तो देखिए सबसे पहले एंटेरोकाइनेज, एंटेरोकाइनेज आया, ठीक है, कहां से? इंटेस्टाइनल म्यूकोसा से, इंटेस्टाइनल म्यूकोसा की एपिथेलियम से, ठीक है। और ये एंटेरोकाइनेज, एंटेरोकाइनेज ने ट्रिप्सिनोजन को ट्रिप्सिन में, अब ट्रिप्सिन खुद ही क्या करेगा, ये काइमोट्रिप्सिनोजन को काइमोट्रिप्सिन में, ये प्रो कार्बोक्सीपेप्टिडेज को कार्बोक्सीपेप्टिडेज में, और ये प्रो इलास्टेज को इलास्टेज में कन्वर्ट कर देगा। एम आई क्लियर? यहां तक किसी को कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है ना? इतनी बात सबको समझ में आ गई है? चलिए इसको नोट कर लीजिए, फटाफट नोट करिए। हो गई बात समझ में आ गई है सबको? ठीक है, अब आगे चलते हैं हम। अभी हम सब ये देख रहे थे कैसे कैसे क्या होता है, तो अब आगे हम चलें। अब आगे हम लोगों ने देख लिया है, हमने क्या देखा, यहाँ तक चीज सच चलिए सबको समझ में आ गया है। अब आगे हम एक और चीज देखेंगे। अब ध्यान से समझिएगा, हम, हमें एक जंक्शन देखना है liver, pancreas और इंटेस्टाइन के बीच में। तो अगला हेडिंग डालिएगा, junction between, Junction between liver, pancreas and intestine, इन दोनों के बीच में, इन तीनों के बीच में जंक्शन। इसको कैसे समझेंगे? यहाँ मैं बना रही हूँ liver, ध्यान से देखिए, हमने ये liver हम आपको पढ़ा भी चुके हैं, liver, ठीक है, ये liver है। liver में हमने दो लोब बताए थे, हमें उन दोनों लोब के बारे में अच्छे से हम लोग पढ़ चुके हैं। यहाँ पे गॉल ब्लैडर पड़ा हुआ था, है ना, यहाँ पे गॉल ब्लैडर, और यहाँ से एक दोनों liver से कौन सी डक्ट आ रही है जल्दी बताइए, left hepatic duct, right hepatic duct, दोनों मिलके कॉमन हिपैटिक डक्ट, और गॉल ब्लैडर से कौन सी डक्ट थी आप लोग बताएंगे मुझे, सिस्टिक डक्ट, और सब मिलके आपस में क्या बना लिए, CBD, common hepatic, sorry common bile duct. इतनी बात सबको पता है, मैं ऑलरेडी बता चुकी हूँ, ठीक है। तो ये गॉल ब्लैडर है, मैं लिख भी दे रही हूँ, गॉल ब्लैडर, गॉल ब्लैडर है। गॉल ब्लैडर की डक्ट कौन सी डक्ट थी आप लोग बताएंगे, ये थी सिस्टिक डक्ट, ठीक है, सिस्टिक डक्ट। और यहाँ पे भी मैंने आपको बताया था ये कॉमन हिपैटिक डक्ट है, कॉमन हिपैटिक डक्ट, और common hepatic duct plus cystic duct मिलके कॉमन बाइल डक्ट, तो इसको मैंने लिख दिया है सीबीडी। यहाँ तक किसी को कोई दिक्कत? अब आते हैं हम इसमें, यहाँ पे था हमारा स्टमक, थोड़ा सा देखिए हम डायग्राम को ऐसे बनाएंगे ताकि आप लोग समझ जाएं। यहाँ पे था हमारा स्टमक, ठीक है, और स्टमक के बाद ये है हमारा डिओडनम। क्या है ये? हमारा डिओडनम है, ओके। डिओडनम के बाद यहाँ पे हमने अभी आपको बताया था कि हमारी लीफ जैसी एक ग्लैंड है जिसको हम लोग कहते हैं पैनक्रियाटिक डक्ट, अरे सॉरी pancrease. और pancrease की मेन डक्ट को हमने क्या कहा था? डक्ट ऑफ विरसंग, या मैं मेन पैनक्रियाटिक डक्ट लिख दे रही हूं, मेन पैनक्रियाटिक डक्ट, ठीक है। अब देखिए ये सीबीडी, ये सीबीडी बाइल लेके यहां आ जाता है, किसके पास? pancrease के पास, और pancrease में आके ये मिल जाता है। किसमें मिल जाता है? pancrease में। और ये सीबीडी है और ये पैनक्रियाटिक डक्ट है, ये दोनों मिल, ये मिलने से पहले यहाँ पे एक ऐसे स्फिंक्टर से खुलता है। अब ये जो दोनों मिलने के बाद एक नई डक्ट बना देती हैं, और इस नई डक्ट को हम लोग कहते हैं हिपैटोपैनक्रियाटिक डक्ट। क्या कहते हैं? हिपैटोपैन, क्योंकि ये हिपैट, liver से आ रहा है और ये pancrease से, तो नई डक्ट क्या बनी भाई? हिपैटोपैनक्रियाटिक डक्ट, हिपैटोपैनक्रियाटिक डक्ट बन गया हिपैटोपैनक्रियाटिक डक्ट। और ये हिपैटोपैनक्रियाटिक डक्ट किसके किसके फ्यूजन से बना है? तो आपको हो गए सीबीडी किसके फ्यूजन से? सीबीडी और pancreatic duct, main pancreatic duct के फ्यूजन से बना हिपैटोपैनक्रियाटिक डक्ट। अब ये दोनों आके खुलते हैं, ये हमारा है डिओडेनम। क्या है भाई? ये हमारा है डिओडेनम। डिओडेनम है, डिओडेनम मतलब स्मॉल इंटेस्टाइन, और डिओडेनम में ये दोनों आके यहाँ पे ऐसे एक एम्पुला लाइक स्ट्रक्चर में खुलते हैं। किसमें? एम्पुला लाइक स्ट्रक्चर। यहाँ पे एक स्वेलिंग होती है और खुलने से पहले एक स्फिंक्टर यहाँ पे भी होता है। तो जो एम्पुला है, एम्पुला, इसको थोड़ा सा बड़ा देखिएगा, एक स्वेलिंग, एक एम्पुला बनाते हैं, इसको कहते हैं एम्पुला ऑफ वेटर। क्या कहते हैं? एम्पुला ऑफ वेटर, ठीक है। और जिस स्फिंक्टर के द्वारा ये खुलते हैं उनकी ओपनिंग को कहते हैं स्फिंक्टर ऑफ ओडाई। क्या नाम दिया? स्फिंक्टर ऑफ ओडाई। तो आपसे पूछा जाता है कभी-कभी स्फिंक्टर ऑफ ओडाई किसका है, तो आप कहोगे हिपैटोपैनक्रियाटिक डक्ट का स्फिंक्टर है, स्फिंक्टर ऑफ ओडाई, जो डिओडेनम में खुलता है। और हमने कहा था कि अभी-अभी हमने बताया कि ये जो कॉमन हिपैटिक डक्ट है या सीबीडी है, ये भी pancrease में खुलने से पहले यहाँ पे एक स्फिंक्टर प्रेजेंट होता है, इसको हम कहते हैं स्फिंक्टर ऑफ बॉयडन। क्या नाम देते हैं? Sphincter of Boyden. Am I clear? तो देखिए एकदम इस डायग्राम को एकदम दिमाग में रख लीजिए। ये हमारा pancrease है, क्या है? pancrease है, और यहाँ से हमारा सीबीडी आ रहा है, सीबीडी आके pancrease में मिल गया और दोनों मिलके क्या बनाए? हिपैटोपैनक्रियाटिक डक्ट। हिपैटोपैनक्रियाटिक डक्ट एक एम्पुला ऑफ वेटर में खुलता है डिओडेनम में खुलने से पहले, और फिर वहां पे एक स्फिंक्टर प्रेजेंट होता है, इसको हम कहते हैं स्फिंक्टर ऑफ ओडाई। और सीबीडी भी pancrease में खुलने से पहले एक स्फिंक्टर में ओपन होता है, इसको हम कहते हैं स्फिंक्टर ऑफ बॉयडन। क्या कहते हैं? Sphincter of Boyden. Am I clear? तो this is the junction between liver and pancreas. आपको यहां से क्या-क्या बात समझ में आ रही है? आपको यहां से एक बात समझ में आएगा कि एक्चुअली क्या होता है, बाइल यहां से आ रहा है, पैनक्रियाटिक जूस यहां से आ रहा है, और इंटेस्टाइन खुद ही इंटेस्टाइनल जूस सिक्रीट करेगा। सारे के सारे जूस मिल जाएंगे एक जगह, कहाँ पे? इंटेस्टाइन में। आप हमेशा याद रखना pancrease में कोई डाइजेशन नहीं होता, pancrease में there is no digestion, केवल पैनक्रियाटिक एंजाइम्स होते हैं, वो पैनक्रियाटिक एंजाइम्स के द्वारा डाइजेशन भी यही होता है, इंटेस्टाइन में ही होता है। तो डाइजेशन pancrease में कभी नहीं होता, digestion by pancreatic enzyme in intestine. Digestion होता इंटेस्टाइन में है लेकिन पैनक्रियाटिक एंजाइम के द्वारा।
इंटेस्टाइनल एंजाइम के द्वारा और बाइल जूस के द्वारा, ठीक है। तो सब कुछ आके कहाँ पे खुलता है? इंटेस्टाइन में। इसको हम अगले लेक्चर में कंटिन्यू करेंगे, एकदम ऑसम सेशन होने वाला है, ऑसम से ऑसम आप देखेंगे, एकदम हर एक चीज़ आपको समझ में आ जाएगी। इतनी चीज़ अगर आपको समझ में आ गई है तो आज का ये वाला लेक्चर हम यहीं पे अब इसको रोक देते हैं, ठीक है। अगले लेक्चर में इसको हम बहुत अच्छे से समझेंगे कि कैसे कैसे क्या क्या चीज़ें हो रही हैं, ठीक। तो इसके पहले वाले सारे लेक्चर्स आप लोग ध्यान से देखिएगा, कोई भी चीज़ आपको भूलनी नहीं है। अभी तक अगर आपके दिमाग में हो कि pancrease में डाइजेशन होता है, नहीं भाई, pancrease में डाइजेशन नहीं होता। डाइजेशन कहाँ पे होता है? डाइजेशन होता है इंटेस्टाइन में बाय the pancreatic juice या पैनक्रियाटिक एंजाइम। क्यों? क्योंकि pancrease के एंजाइम खुद ही इनएक्टिव हैं और उसको एक्टिवेट कौन करता है? ये डिओडेनम की एपिथेलियल म्यूकोसा से एंटेरोकाइनेज सिक्रीट होगा। देखिए हम यहाँ पे दिखा दे रहे हैं आपको, ये वाला चीज़ सबको क्लियर होना चाहिए। यही क्वेश्चन पूछा गया था आपके टीजीटी में, ठीक। और उसके बाद यहाँ पे हमने ये जो चीज़ लिखा है पैनक्रियाटिक एंजाइम्स कौन-कौन से हैं, तो हमने पैनक्रियाटिक जूस बताया था और पैनक्रियाटिक जूस में पैनक्रियाटिक एंजाइम है क्या-क्या है, ओके। और इसके बाद हमने ये pancrease का पूरा का पूरा आपको सारी चीज़ें बताई थी। ये हमने pancrease के बारे में आपको बताया था कहाँ पे होता है, ओके, इसका एक्सोक्राइन पार्ट और एंडोक्राइन पार्ट क्या है। हमने बाइल का फंक्शन बताया था, हमने liver का फंक्शन बताया था, हमने liver के बारे में पढ़ा था, ठीक है, liver का जो स्ट्रक्चर है वो कैसे होता है, ठीक है, पोर्टल ट्रायाड क्या है, ये सारी चीज़ें, ओके, ये सारी चीज़ें हम लोग पढ़ चुके हैं, ओके। तो ये चीज़ हम यहीं पे आप अभी इसको स्टॉप करते हैं, आगे हम लोग देखेंगे, आगे अ, अगले लेक्चर में हम लोग डाइजेशन और एब्जॉर्प्शन वाला टॉपिक भी करेंगे। शाम को हम लोग मिलते हैं, ठीक है। तो अभी फॉर the timing आप लोग अच्छे से पढ़िए, कोई भी प्रॉब्लम हो, कोई भी समस्या हो, आप बताइए सपोर्ट टीम को, हर एक समस्या आपकी सुनी जाएगी। चलिए, ऑल the best.